शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें जैसी तुम्हारी छवत्ष हम आपकी साहता के लिए प्रिस्तुत है क्या हुआ मुनिवर किम्तु एक समस्या है यह दिव्य औशदिया शुद्ध होकर ही प्राप्त हो सकती है अशुद्ध होने पर यह अद्रश्य हो जाते हैं और वस्ट आप तो इतनी लंबी आत्रा करके आयों फिर यहां नीचे एक सरोवर है यदि आप उस सरोवर में इसनान करके आएंगे तो यह दिव्य औशदिया स्वैम को आपके सम्मुख प्रगट कर देंगे जुहा ग्या मुनिवर रुको अपनान करते समय अपने नेत्र बंद रखीगा वो क्यों मुनिवर इसके पीछे एक लंबी कथा है कि यदि आपके पास समय है तो सुनाता हूँ नहीं नहीं मुनिवर मैं नेत्र नहीं खोलूँगा आग्या दीजिए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किन्तु प्रभू अनु मान जैसे बुद्धिशाली काल नैमी के छल में कैसे आ गए जब भी कोई कप्टी साधू का वेशधारन कर लेता है तो सरल हृदे लोग कुछ देर के लिए उसके छल से बाधित हो ही जाते हैं परन्तु जैसे ही कप्टी का आचार उजागर होता है छल कपट की सारी माया विलुप्त हो जाती है और सत्य सत्य सामने आ जाता है जैसा हनुमान के साथ हुआ कुछ दो तो सत्य कर दो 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 कर खाए, पाई, प現在 कुली मोलाई अ बाहे ? लगो आओ जय हनुमान ज्यानकुन सागर जय कभी सति हुलोका उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजनि पुत्रपवन जुतनामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमत निवार सुमति के संगी कंचन बरन बिराज सुवेसा खानन कुण्डन कुच्छ तकेसा हात बच्राओ धोजाबि राजे कांधे मूझे जनए ओ स्वाजे शंकर दुवन के सरी नंदन देज प्रदाप महा चगवत्तन विध्यावान कुणी अधि जातुर राम काज करे बेको आतुर पुचा रित्र सुनी बेको रजिया रामल खन सीता मल बजिया सूक्ष्व रूप आपका कल्याण हो कपिवर मैं आपको धन्यवाद करती है आप कौन है देवी मेरा नाम धन्यमाली है मैं स्वर्ग की अपसरा थी किन्तु प्रजापती दक्ष की शापवश मकर यूनी को प्राप्त हो गए और युगों से इस सरूवर में वासकर आप ही की प्रतीक्षा कर र मेरी मुक्ती हो गए ये सब मेरे प्रभू श्रे राम का प्रताप है इसमें मेरा किंचित भी श्रे नहीं पवन पुत्र आप उस तपस्वी से सावधान रहिएगा जिसने आपको यहां स्नान करने के लिए भीजा था क्यूं क्यूंकि वह तपस्वी नहीं रावन का भीजा ह हुआ एक पाक्खंडी राक्षस है जो आपका वद करने के लिए मुनी का वेश बनाकर कपटपूर्वक यहां बैठ गया है एक बात और कपीवर आप उसके कमंडल की जल्से साफ़ान रहेगा उसमें अती भयंकर काल कूट विश्भरा हुआ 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 ह हुआ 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 ह पुजागर राम जूत अतुलित बलधामा अंजनि पुत्रपवन जुतनामा महावीर विक्रम जरंगी कुमद निवार समद के संगी कंचन बरन बिराज सुएसा कानन कुण्डन कुछ तकेसा हात बच्राओ धुजाब राजे कांधे मुझे जनएओ स्वाजे शंकर दुआनके सरी नंदन देजब्रदाप महा जगवत्तन विष्ट्यावान कुणी अधिचातुर राम काज करिबेको आतुर भुजा रित्र सुनी बेको रजिया राम लखन जी नाम भागे बहुत पिसलिता हो रही है उदे चलिए और श्यदियों के लिए जाने से पूर आपको एक मंत्र देते हैं कि मंत्र बहुत ही चमतकारी है अब आप मंत्र देंगे गुरु देव अतियुत्तम तब तो मेरा भी गुरु दक्षिना देने का दाईत्व हो जाएगा किन्तुवत गुरु दक्षिना का विधान तो देख्षा पूर्ण होने के पस्चात का होता है किन्तुव विशेश आपके लिए मैं गुरु मंत्र से पूर्व ही गुरु दक्षिना देना चाहता हूं गुरु देव जय हनुमान ज्यानकुण सागर जय कभी सति हुलोक उजागर राम जूत अतुलित बल धामा अंजनि पुत्र पवन जुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमद निवार समद के संगी कंचन बरन विराज सुएसा खानन कुंडन कुछ तकेसा हात बच्राओ धुजाब राजे कांधे मुझे जनए ओ साजे शंकर स्वाद के सही नंदन देजप्रदाप महाचक बतन वित्यावान कुणी अदिचातुर राम काचकर बेको आतुर पुजा रित्र सुनि बेको रजिया रामलखन सीता मलबदिया सुख्ष्वरूप धरिज भागते कहां है तुरुजे अम्रित कलश से अम्रित पान तो करते जाएए तुरूप धियाए शीरत वेरा हरशी उरलाय रगुपत कीनी बहुत बढ़ाई तुम अम प्रिय भरते हिसम भाई सहत बदन तुम रोज सकावे अजग ही शीपन दिकन्थ लगावे सनकादिक प्रम्हादी मुनीजा नारुत जारुत सहत आईजा जमग वेर दिगपाल जहादे कवि कोईट कही सगे कहादे तुमो उबदार सुख्रिभी कीना जय हनुमान ज्यान कुण सागर जय कभी सति हुलोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजनि पुत्र पवन जुतनामा महावीर विक्रंब जरंगी कुमत निवार सुमत गेसंगी कंचन बरन विराज सुएसा खानन न कुंडन कुच्छित केसा मैं तेरा भेज जान गया हुँ पाखंडी बोल कौन है तू क्या नाम है तेरा और मैं तेरा काल हुँ कालनेमी अजनि पुत्र पवन जुतनामा महावीर विक्रंब जरंगी कुमत निवार सुमत गेसंगी कंचन बरन विराज सुएसा खानन न कुंडन कुच्छित केसा हात बच्चरा ओध्चा बिराजे कांधे मुजजनय ओसाजे संकर दुवन के सरी नन न सुआ जेए श्री राव जिन चार दिव्वे आउशदियों से हम सब की जीमन रक्षा होने वाली थी वो सब दिव्वे आउशदिया किसी प्राणी के पास आते ही अत्रिश्य हो जाती थी बजरंग बली हनुमान के पास जाते ही वो अत्रिश्य होने लगी हनुमान विचित्र पहिली में फस गए थे रात्री पीपने में मात्र आधा प्रहर शेश था पुद्धी मानों में अक्र गण्य हनुमान को कोई उपाई न सूचता था हे औशधियों कृपा करके मेरे समक्ष प्रकट हो जाईए श्री राम के कार्य के लिए आपकी आवश्यक्ता है तो क्या औश्यदियों ने अपने को प्रगट कर दिया? तो फिर हनुमान ने क्या किया? उन्होंने जो लीला की वो तीनों लोकों में प्रसिध होकर उनकी पैचान बन गई जै हनुमान ज्यानकुन सागर जै कभी सति हुलोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजनि पुत्रपवन जुतनामा महाबीर विक्रंब जरंगी कुमत निवार समधिके संगी कंचन बरन बिराज सुवेसा कानन कुण्डन कुचित केसा हात बच्च्र ओ धुजा बिराजे कांधे मूझ जनए ओ स्वाजे शंकर दुआन के सरी नंदन देज प्रताप महाचग बतन विष्ट्यावान कुणिया दिचातुर राम काज करिबेको आतुर प्रभुच रित्र सुनि बेको रजिया राम लखन सीता मल बजिया सूक्ष्वरूपधरी जिय हितिकावा विकड रूपधरि लंक जरावा भीमा रूपधरी असुर सवारे राम चंडर के काज सवारे आये सा जीवन लखन जियाये श्री रगुबीर हरशी उरलाये रगुपति कीनी बहुत बढ़ाई तुम्मा प्रिय भरत ही समभाई सहत बदन तुम रोज सखावे असक ही श्रीपधि गंथ लखावे सनकादिक प्रमा दिमुनीजदा नारत जारत जहत आईसा जमक वेरतिक पाल जहादे कभी को भीत कही सखे कहादे तुम्मों बगार सुख्रिभगी कीना राम विजायरा जबद दीना तुम्मरो मंत्र विभीषन माना लंकेश्वर भय सब जग जाना जोग सहस्त्र जो जनवर भानो लीलो ताही मदुरबल जानो तुम्मुत्रिका मेलम गभाही जल दिलांग गए अजर जनाही दुर्गम गाज जगत गे जेते सुगम अनुग्रह तुम्रे देते राम दूवारे तुम रखवारे होतनाँ आगया बिनुबैजसारे जब सुखल है तुमारी सरना तुम रखषक काओ को टरना रिक्षनाच रिक्षनाच रिक्षनाच, याक्ते रही और भ्षो हमान मेंस आते हैं रिक्षनाच सुभा उने में चोताई गड़ी ही शेश है जय हनुमान ज्यानकुन सागर जय कभी सति हुलोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजनि पुत्र पवनदुत नामा महावीर विक्रंब जरंगी कुमत निवार सुमत के संगी कंचनबरन विराज सुएसा कानन कुंडन कुछित केसा हाथ बच्राओं धुजाबिराज करते हैं मुझे जते हैं जाए तुम्मम प्रिया भरताई समवाई सहसबदन तुम्हरो यशगावे असुकही श्रीपती कंच लगावे जय हनुमान ज्यान कुणतागर जय कवी सति हुलोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजनि पुत्रपवन जुतनामा महावीर विक्रंब जरंगी कुमत निवार सुमत के संगी कंचनबरन विराज सुएसा कानन कुंडन कुछित केसा हाथ बच्राओं धुजाबिरा पवन पुत्र हनुमान जिस विनम्रता से यहां उपस्तित हुए थे उसे देखकर कौन ये मानेगा कि वो आपके प्राण डक्षक बने केसरी नंदन हनुमान का यही विनीदभाव उन्हें महानता के सरवोच शिकर पर स्थापित की हुए है इसलिए तो प्रिय हनुमान की हर कथा में उनके अतुलित पर बुद्धी तेज प्रताप का वर्णन मिल जा है हाँ मैंने भी प्रभुबग्ध हनुमान के कई प्रसंग सुने है किन्तु आपके श्री मुख से हनुमान के था सुनने का आनंद तो अम्रित तुलिय है हाँ प्रभु सुनाइए राभु आप सब संकट मोचन महा बली हनुमान की अध्भुद दीवन नीला सुनने के लिए कितनी मुझ्सुख है यह देखकर मुझे बड़ा ही सुख मिल रहा है और अब मैं आपको सुनाओंगा मेरे प्रिय हनुमान के जन और बाले काल से लेकर आज तक की सुनी अंसुनी सारी कता